I am quit का क्या मतलब होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। वैसे तो I am quit का कुछ भी मतलब नहीं निकला, पर यह हो सकता है कि I am quitting का शॉर्ट हैंड हो, यानी कि I am quitting को ही शॉर्ट में I am quit लिखा गया हो, यानी कि I am quit could be a shortened version of I am quitting, which means the speaker is resigning from their job or quitting an activity they were previously involved in. यानी कि आप किसी भी काम में थे, आप किसी काम को छोड़ रहे हैं, या मैं इस चीज़ को छोड़ रहा हूँ, या मैं इस चीज़ से बस निकल रहा हूँ, तो ऐसा कहने के लिए I am quit का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ये कहने के लिए I am quitting का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा quit का हो सकता है कि स्पेलिंग में ई हट गया हो, यानी कि I am quite भी हो सकता है। और क्वाइट की स्पेलिंग होती है Q U I T E, quite. Quite का मतलब होता है अत्यंत या बिल्कुल, यानी कि जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मैं बिल्कुल खुश हूँ तो आप कहेंगे I am quite happy, यानी कि मैं बिल्कुल खुश हूँ। यानी कि depending on the context I am quit could be a typo और misspelling of I am quite, which means the speaker is emphasizing their level of agreement or satisfaction with something. For example, if someone says I am quite happy, they are indicating that they are very happy. तो इस तरीके से दोनों तरीके से इसका इस्तेमाल किया जा सकता है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।